दोस्तों 2024 में लोकसभा के इलेक्शन है और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि 18 साल के हो चुके हैं या फिर थोड़े ज़्यादा भी एज के हैं और उन्होंने अपना अभी तक voter card नहीं बनाया है। तो आज की ये video आप ज़रूर देखना, क्योंकि इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप ऑनलाइन घर बैठे ही voter card apply कर सकते हैं और वो भी आसान से स्टेप में। बहुत सरल शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको ईजिली समझ में आए और आप घर बैठे ही अपना voter card फ्री में बिना एक रुपया दिए हुए अप्लाई कर सकें। साथ में जब ये voter card बनकर आपके घर आएगा तो वो पीवीसी कार्ड में भी आपके घर डाक के थ्रू आ जाएगा। कोई चार्ज नहीं लगने वाला, बिल्कुल एक भी रुपया नहीं लगाने वाला हूँ मैं आपका, और फ्री में voter card बनाने का तरीका बताने वाला हूँ। देखो, अगर आप सीएससी सेंटर या कॉमन सर्विस सेंटर पर जाते हैं तो वहाँ पर आपसे पैसा लिया जाता है, लेकिन यहाँ पर कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ आप घर बैठे फ्री में कर सकते हो। तो चलिए video शुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं जिनको आपको फॉर्म अप्लाई करते वक्त सबमिट करना पड़ेगा। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट लगने वाला है आधार कार्ड। आधार कार्ड सभी के पास होता है। आधार कार्ड का फ्रंट पेज और बैक साइड का जो है वो फोटो खींच लें और उसको अपने पास रख लें। आधार कार्ड डॉक्यूमेंट लगने वाला है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। अगर आपका एक पासपोर्ट साइज फोटो है तो आपका काम बन जाएगा, नहीं तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी एक पासपोर्ट साइज का फोटो खींच सकते हैं। देखो, उसकी एक फिक्स साइज है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। हाइट है वो दोस्तों 4.5 की है और जो चौड़ाई है वो है 3.5 की, ठीक है। तो ये एक साइज़ फ़ोटो की रखनी है। देख लो, मैं यहाँ पे स्क्रीन पे भी दिखा देता हूँ कि किस टाइप की फ़ोटो चाहिए। तो इस टाइप की एक फ़ोटो चाहिए। अब इसके अलावा देखो, आधार कार्ड रख लिया, फोटो रख लिया पासपोर्ट साइज़ का। अब एक चीज़ और ज़रूरी है, वो है कि आप अपने या तो पिताजी का, ठीक है, ज़्यादातर वैसे पिताजी का ही हमें voter card नंबर पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी हम voter card apply करेंगे तो वहाँ पर पूछा जाएगा कि एक फैमिली में से किसी रिलेटिव का एक voter card वहाँ पे, ठीक है, अटैच करना होगा। तो उसके लिए देखो voter card नंबर ध्यान रखना है, जो कि voter card के ऊपर ही लिखा होता है, वो भी मैं स्क्रीन पे दिखा दूंगा कहाँ पे लिखा हुआ होता है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। और दूसरा, आपके, ठीक है, फैमिली में अगर पिताजी का लगा रहा है तो उनके पीछे में एड्रेस क्या लिखा हुआ है अपने पिताजी के, ठीक है। तो जो भी एड्रेस वहाँ पर लिखा हुआ होता है वही एड्रेस आपको भी लिखना है अपने voter card में, ताकि जब भी आपका नाम voter card में देखो जैस, जैसे ही आपका नाम voter card में जुड़ जाएगा तो उसके बाद आपके, ठीक है, voter card में भी वही एड्रेस आएगा और साथ में आपका जो voter card है वो कहाँ पर रखा जाएगा, आपके फैमिली मेम्बर के पास में ही उसको, ठीक है, सीरियल में रखा जाएगा। तो उसके लिए आपको सही एड्रेस डालना ज़रूरी है। तो ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं वो आपको अपने पास रखनी है। अब चलिए सीधा मैं आपको मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर लेकर जाता हूँ और वहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप voter card apply करेंगे। देखो, मोबाइल से भी सेम प्रोसेस होगा, तो कोई घबराने की बात नहीं है कि आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो आप नहीं कर पाओगे, ऐसा नहीं है। आपके पास मोबाइल है तब भी आप गूगल क्रोम में जाकर या फिर वोटर हेल्पलाइन एक एप्लीकेशन है उसके थ्रू कर सकते हो, सेम प्रोसेस ही रहेगा। तो चलिए चलते हैं।
तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर वोटर पोर्टलर सर्च करना है। तो यहाँ पर मैंने वोटर पोर्टलर सर्च किया तो यहाँ पर सबसे ऊपर जो वेबसाइट आ रही है हमें सिंपली इस पर एक बार क्लिक कर देना है। तो ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से हमारे सामने ओपन हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जो कि ठीक है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ही वेबसाइट है। तो हम ऑफिशियल वेबसाइट से ही ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना साइनअप करना होगा, ठीक है, रजिस्टर करना होगा और ये ज़रूरी भी है।
क्योंकि इसके बिना आप voter card apply नहीं कर सकते हो। तो साइन अप करना बहुत आसान है, सिंपल। तो चलिए मैं एक बार आपको साइन अप का प्रोसेस बता देता हूँ। तो साइन अप के लिए यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल एड्रेस आप डालोगे, नहीं डालोगे तब भी चलेगा। ये जो कैप्चा कोड लिखा है ये यहाँ पे डालना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इस मोबाइल नंबर पर जो आपने डाला उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालना है और उसके बाद पासवर्ड डालना है और सबमिट कर देना है, तो आपका अकाउंट है वो बन जाएगा। तो मेरा अकाउंट पहले से बना हुआ है तो मैं लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो सिंपली मैंने लॉगिन पे क्लिक किया, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालता हूँ और कैप्चा कोड डाल के रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये मेरा डैशबोर्ड आ चुका है वोटर पोर्टलर का और यहीं से हम अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले मैं कुछ ज़रूरी चीज़ें आपको बता देता हूँ, उसके बाद हम new voter card apply करने का तरीका बताते हैं। तो यहाँ पे फॉर्म है, फॉर्म का मतलब है कि यहाँ से आप कोई भी सर्विस है उसको अपडेट कर सकते हो। जैसे आपका अगर voter card पहले से बना हुआ है, फॉर्म एट भर के आप उसमें करेक्शन कर सकते हो। फॉर्म सिक्स है, उसमें आप एक new voter card apply कर सकते हो। अगर आप 18 साल के या फिर आपकी फैमिली में कोई भी 18 साल का हो चुका है तो आप एक नया voter card apply कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आधार कार्ड जोड़ने के लिए भी और एक फॉर्म दिया हुआ है। बाकी ये भी और भी चीज़ें हैं जिन्हें आप देख सकते हो। और इधर है सर्विस, सर्विस में आप देख लीजिए जब आप फॉर्म फिल कर देंगे तो यहाँ पे आपको एक ट्रैकिंग नंबर दिया जाएगा जिसके थ्रू आप ठीक है अपना आपका voter card ट्रैक कर सकते हो कि कितना बन चुका है या फिर निकल चुका है वहाँ से बन के, या फिर आपको ठीक है जो इपिक नंबर है वो जनरेट करके दे दिए गए हैं या फिर नहीं। तो ये सारी चीज़ें आप ट्रैक यहाँ से कर सकते हो। तो अभी हमें एक नया voter card apply करना है, तो मैं सिंपली यहाँ पे फॉर्म सिक्स लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दूंगा। तो मेरे सामने फॉर्म सिक्स आ चुका है और अब मुझे इसको फिल करना है। ठीक है, फॉर्म सिक्स को फिल कर, करना है और सबमिट करना है। तो जैसे ही फॉर्म सिक्स फिल करने के बाद सबमिट करेंगे तो हमारा voter card बन जाएगा। अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं आपको डालनी है, आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत सारा बड़ा फॉर्म है। तो इस पूरे फॉर्म को फिल करके मैं बताऊंगा कि कैसे फिल करना है और कैसे सबमिट करना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे चलते हैं सबसे ऊपर और यहाँ से फॉर्म फिल करते हैं। उससे पहले अगर आपकी कोई लोकल लैंग्वेज है, ठीक है, जिसमें आप आ, समझ सकते हो आसानी से, तो वो लैंग्वेज यहाँ से डाल सकते हो। ठीक है, इंग्लिश है, हिंदी है। अगर देखो मैं हिंदी में करता हूँ, सारी चीज़ें हिंदी में आ चुकी है, तो ये भी चीज़ है यहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे इंग्लिश कर देते हैं, ज़्यादातर लोग इंग्लिश भी समझेंगे और आप हिंदी में भी भर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले फॉर्म हम भरना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले स्टेट का नाम पूछ रहा है, मतलब आपका राज्य कौन सा है। तो सिंपली आपको यहाँ से जो भी आपका राज्य होता है वो सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जो भी आपका जिला होता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने Rajasthan बाड़मेर सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे करना है सेलेक्ट एसी, मतलब आपका विधानसभा क्षेत्र कौन सा है। सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे तो बाड़मेर में जितने भी विधानसभा क्षेत्र या फिर आपके क्षेत्र में जितने भी, ठीक है, जिले में विधानसभा क्षेत्र होंगे वो सारे यहाँ पे दिखाएंगे। जैसे मेरा पचपदरा है तो मैं पचपदरा पे क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ पे पचपदरा आ चुका है, एक सौ सैंतीस नंबर यहाँ पे आ चुका है ऑटोमेटिकली। यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, ये संघ क्षेत्र के लिए है, जैसे कुछ राज्य होते हैं, ठीक है, जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं तो उनके लिए है। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो सिंपली हमारा पहला ए फॉर्म है वो कंप्लीट हो चुका है। अब बी फॉर्म पे हमें चलना है। यहाँ पे कुछ पर्सनल डिटेल डालनी है, जैसे कि हम किसका अप्लाई कर रहे हैं voter card. अगर खुद का कर रहे हो तो खुद का नाम डाल देना है, जो आधार कार्ड में आपका लिखा हुआ है वो वाला, फर्स्ट नेम यहाँ पे और लास्ट नेम यहाँ पे डालना है। चलिए मैं डाल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जैसे ही इंग्लिश में नाम डाला, मैं यहाँ पे कहीं पर भी माउस से क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो हिंदी में ये नाम आ चुका है। तो सिंपली आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और ये हिंदी में भी हो जाएगा। अब मैं लास्ट नेम डालता हूँ।
और इसको मैं ऐसे टिक करूँगा तो यहाँ पे ये आ जाएगा। अब अगर यहाँ पे गलत बन जाता है, जैसे ये सजेस्ट करता है तो उसमें गलत आता है, तो आप क्या कीजिए, यहाँ पीछे कीबोर्ड का ऑप्शन है, यहाँ पर भी ये देख लीजिए। तो यहाँ पे आप क्या कीजिए, कीबोर्ड पे क्लिक कर दीजिए और फिर से यहाँ पे क्लिक करके ये नाम आप यहाँ से बदल भी सकते हो। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, बैक स्पेस कट कर दिया मैंने, यहाँ से अब आप इसको टाइप कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। जैसे मैं ये कर रहा हूँ आप देख सकते हो, तो इस तरीके से आप ये कर सकते हो। तो ये सिंपली हो चुका है और इसको यहाँ से कट कर दे। तो ये इस तरीके से आप हिंदी में भी लिख सकते हो अगर गलत होता है तो। अब यहाँ पर हमें उस बंदे की फ़ोटो डालनी है जिसका हम voter card apply कर रहे हैं। तो फोटो की साइज़ यहाँ पे मैंने पहले भी बताई आपको, अब भी आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाली, ठीक है, 4.5 उसकी हाइट होनी चाहिए फ़ोटो की, ठीक है, और 3.5 ठीक है उसकी चौड़ाई होनी चाहिए। तो यहाँ से मैंने फ़ोटोज़ ठीक है अपडेट कर दिए हैं, तो फ़ोटो यहाँ पर आ चुकी हैं। इसके बाद मुझे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने ठीक है फादर का नाम आप पीछे जोड़ना चाहते हो, जैसे कि रमेश, ठीक है, जो मैंने डाला है कैंडिडेट, उसके पीछे उसके पिताजी का, माताजी का या हस्बैंड वाइफ है जो भी है, तो वो चीज़ें आप यहाँ से डाल सकते हो। जैसे अगर किसी की वाइफ का आप कर रहे हो अप्लाई तो आप उसकी जगह हस्बैंड डालेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डालना है। मैं फादर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो भी फादर का नाम होता है वो डालिए और इधर सरनेम डाल दीजिए, ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने नाम डाल दिया फादर का और उसके बाद पीछे सरनेम कुछ नहीं है तो मैं ऐसे ही इसको छोड़ दूंगा और नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अब एक मोबाइल नंबर डालना है, तो सबसे पहले तो मोबाइल नंबर में सेल्फ पे क्लिक करना है और उस बंदे का मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है, ओटीपी आएगी उसको यहाँ पे डाल के सबमिट करके वेरीफाई करना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ हो जाएगी। ईमेल आईडी डालने का कोई ज़रूरी नहीं है, आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आधार नंबर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है, ठीक है। तो आधार नंबर जो भी होता है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। तो यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जेंडर के बारे में पूछा जाएगा, जिसका आप बना रहे हो वो मेल है या फीमेल है, जो भी है वो आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे फिलहाल मैं मेल पे डालता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर आपको बर्थ डेट डालनी है, ठीक है, उस बंदे की। तो यहाँ पे सिंपली हम बर्थ डेट पे क्लिक कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करके जो भी बर्थ डेट होती है वो आपको यहाँ पर डाल देनी है। तो ये मैं एक डेमो के लिए यहाँ पे मैंने बर्थ डेट डाल दी है। तो इस तरीके से आपको डालनी है। उसके बाद एक डॉक्यूमेंट देना है, ठीक है, जो बर्थ को वेरीफाई कर सके कि हाँ हमारी यही बर्थ है। तो यहाँ पे क्लिक करना है, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ वैसे ही कीजिए। उसके बाद सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कीजिए, आधार कार्ड पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आधार कार्ड की फ़ोटो जो हो है वो आपको यहाँ पर डाल देनी है और उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपना पूरा एड्रेस देना है, जो भी एड्रेस मैंने आपको बोला था कि आपके पिताजी के voter card के पीछे जो एड्रेस लिखा होता है वो आपको डालना है। यहाँ पे पहला, ठीक है, अपना मकान नंबर डालना है, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो ये मैंने मकान नंबर डाल दिया है। उसके बाद जो भी एरिया होता है आपका वो आपको डालना है।
तो यहाँ पर मैंने अपना एक एड्रेस डाल दिया है। इसी तरीके से आपको एड्रेस डालना सबसे पहले मकान नंबर, फिर आपका जो भी कॉलोनी है वो डालना है और उसके बाद आपका जो सिटी है या गाँव है वो डालना है। एंड यहाँ पर आपको पोस्ट ऑफिस, जो आपके नज़दीक में जो भी पोस्ट ऑफिस होता है, जैसे आपका ठीक है पोस्ट ऑफिस कहाँ पर लगता है, तो वो आपको यहाँ पे उसका नाम डालना है गाँव का। और उसके बाद पिन कोड नंबर डालना है आपको अपना जो भी होता है वो, और यहाँ पर आपको अपनी तहसील जो होती है वो डाल देना है, ठीक है। और यहाँ पर ये ऑटोमेटिक हिंदी में सारी चीज़ें बन जाएगी। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ और यहाँ पे ये Rajasthan आ चुका है। अब ये जो एड्रेस है इसको वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट डालना होगा, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके आधार कार्ड पे क्लिक कर देना है। फिर से यहाँ पे एक आधार कार्ड की, तो इस तरीके से आपको आधार कार्ड की फ़ोटो डाल देनी है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब ये वाली चीज़ देखो, अगर आप अपंग हैं, ठीक है, विकलांग है, तो इस चीज़ को आप सेलेक्ट करके यहाँ पे ये सारी चीज़ें डाल सकते हो। अगर आप विकलांग नहीं है तो आप ये चीज़ें ना, इसे इसको है वो भरना नहीं है, सीधा नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और विकलांग है तो यहाँ पे सर्टिफिकेट वगैरह जो भी आपको मिला है, ठीक है, विकलांगता का, तो वो आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हो और नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो। चलो फिलहाल हम विकलांग नहीं है तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे बता रहा है कि फैमिली मेंबर से किसी भी एक बंदे का, ठीक है, आपको यहाँ पर वोटर आईडी नंबर देना है, जो कि मैंने video की शुरुआत में भी बोला था। तो यहाँ पे वोटर आईडी नंबर डालना है। उसके बाद रिलेशन क्या है उनका, तो वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना, फादर, मदर, वाइफ या फिर कुछ और है, ठीक है, जो भी है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। तो फादर ऐसे कर देते हैं और यहाँ पे सबसे पहले उनका नाम डाल देते हैं और यहाँ पर उनके voter card पर जो भी उनका वोटर नंबर होता है वो यहाँ पे आपको डालना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अब ये पूछ रहा है कि आप जिस स्थान पर अभी ये voter card बनवा रहे हो, जिस स्थान का, वहाँ पर आप कितने टाइम से रह रहे हो, तो आपको वो सबसे पहले तो उस गांव का नाम डाल देना है जहाँ पर भी आप रह रहे हो। उसके बाद आपको राज्य सेलेक्ट करना है यहाँ से, ठीक है, तो मैं यहाँ पे Rajasthan कर लेता हूँ और डिस्ट्रिक्ट जो भी आपका होता है वो आपको सेलेक्ट कर देना है। अब यहाँ पे डालना है कितने साल से आप रह रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करना है आपको, सिंपली इस तरीके से चले जाना है, जितना आप, ठीक है, बताना है बता सकते हो। तो यहाँ पे दो हज़ार जनवरी 2004 से मैं यहीं पर रह रहा हूँ, ठीक है, तो इस चीज़ को आपको डाल देना है। जो भी आपकी जन्म डेट होती है, अगर आप वहाँ जन्म डेट से रह रहे हो तो जन्म डेट तक ले जाना है, ठीक है, इसको। उसके बाद यहाँ पे आपको नाम डालना है फिर से जहाँ से आप ये voter card बना रहे हो, अप्लाई कर रहे हो वहाँ से। तो यहाँ पर ये मैंने डाल दिया है और उसके बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। अब सबसे लास्ट में मुझे ये कैप्चा कोड डालना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देखो ये कैप्चा कोड मैंने बिल्कुल सही डाला है, फिर भी ये प्रॉब्लम दिखाएगा क्योंकि ये डबल बार हमें डालना होता है, ठीक है। तो मैं सबमिट एंड प्रीव्यू पर क्लिक करता हूँ, देखो कैप्चा कोड मुझे फिर से डालने का ऑप्शन मिल चुका है। तो आप ऐसे मत सोचिए कि मैंने कैप्चा कोड सही डाला, फिर से डाल दीजिए और सबमिट करिए, हो जाएगा। तो ये कैप्चा कोड मैंने डाल दिया। अब सबमिट एंड प्रीव्यू पर हमें क्लिक करना है, एक बार यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आप देख लीजिए ये वाला। तो इस तरीके से ये सारी डिटेल मैंने डाली है, तो आप देख लो एक बार। तो इस तरीके से आपको ये फॉर्म देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ये देखना है कि आपने जो डिटेल डाली वो बिल्कुल सही है या नहीं। अगर सारी डिटेल आपकी सही होती है तो आपको सबसे नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे सबमिट कर देना है। अन्यथा अगर कुछ गड़बड़ होता है तो आप कीप एडिटिंग पे क्लिक कर सकते हो और फिर से एडिट कर सकते हो। अब जैसे ही आप फॉर्म फिल करके सबमिट कर दोगे तो आपको साथ सबसे लास्ट में एक ट्रैकिंग नंबर दिया जाएगा, ठीक है। उस नंबर को आपको नोट करना है और उसके बाद यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर आप वो नंबर डाल के अपनी, ठीक है, एप्लीकेशन यहाँ पे यहाँ पे वो नंबर डालना है और यहाँ पर जो भी आपका राज्य होता है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है और फिर ट्रैक पे क्लिक करना है। तो आपकी एप्लीकेशन जो भी होगी वो ट्रैक होती रहेगी कि उसका कितना, ठीक है, अभी तक काम हो चुका है। जैसे कि आपका फॉर्म पहले पहले सबमिट होगा, फिर बीएलओ के पास जाएगा, बीएलओ के पास से फिर से अप्रूव होके, ठीक है, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास जाएगा, वहाँ से फिर वो इपिक नंबर जनरेट करेंगे और फिर आपका voter card आपके, ठीक है, डाक के माध्यम से आपके घर तक भेज दिया जाएगा। अगर आपने अप्लाई किए हुए 10 दिन से ज़्यादा हो चुका है तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च इन इलेक्ट्रॉन रोल पे क्लिक करना है और आपका जो भी voter card है उसको आपको सर्च करना है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें डाल के भी आप सर्च कर सकते हो, लेकिन मैं ईजी तरीका बताता हूँ। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर के द्वारा यहाँ पे खोजे तो इस पर क्लिक करना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है यहाँ पर और उसके बाद सेंड ओटीपी करना है, ओटीपी आ जाएगा, कैप्चा कोड डालना है और सर्च करना है। तो यहाँ पर आपका voter card 10 दिन के बाद अगर सर्च करोगे तो बना हुआ दिखाई दे देगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपका जो voter card है वो डाउनलोड आप कर सकते हो ईजिली।
तो अब इस video में आपने देख लिया कि किस तरीके से आप voter card को अप्लाई कर सकते हैं। देखो मैंने तरीका आपको बता दिया है और किस तरीके से सबमिट करना है वो भी मैंने बता दिया है। तो आज के video में दोस्तों बस इतना ही। video पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना और इस टाइप की video देखना चाहते हो जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी वीडियोज़ होने वाली है, इसी टाइप की मैं वीडियोज़ इस चैनल पर बनाता हूँ, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलेंगे दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग video के साथ, तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।